हाई फ्रेंड, आज वीडियो हम बात करने वाले हैं ECS SPAIN T10 League का आज का जो मैच नंबर सत्तासी और अट्ठासी होगा, जो खेले जाने वाला है CRD vs RB के बीच में शुरू होगा। मैच का टाइम रहने वाला है आज शाम छः बज के तीस मिनट में शुरू होगा। वेदर की बात करें तो मौसम बिल्कुल साफ रहेगा। वेन्यू देख लें तो यहाँ पर सेम ग्राउंड पर मैच है। पिच रिपोर्ट की बात करें आर्टिफिशियल विकेट है। एवरेज स्कोर यहाँ पर 130 से 170 के बीच में रहने वाला है। वेन्यू रिकॉर्ड देख ले तो यहाँ पर आप देख सकते हो टोटल यहाँ पर अब तक चौरासी मैच कंप्लीट हो चुके हैं। इकतालीस मैच जीते बैठ टीम ने चौवालीस मैच में चेंज हुआ है। तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात कर लें CRD की टीम की। तो टीम की बात करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर से जाकर सब्सक्राइब कर लेना है और टेलीग्राम चैनल को जरूर से जाकर ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि वहाँ पर ही आपको अपडेट और फाइनल टीम और playing 11 मिलने वाली है। टेलीग्राम चैनल का लिंक एक तो आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, दूसरा जहाँ आप कमेंट करते हो वहाँ पर ऊपर ही पर आपको पिन के ऊपर मिल जाएगा। तो जैसे हमारे अकाउंट में आप टेलीग्राम चैनल पहुंच जाओगे, वहाँ ज्वाइन हो पर आप टेलीग्राम को ज्वाइन कर लेना है। बात कर ले CRD की टीम की। लास्ट छः मैच के लिए टीम चार मैच हारी है, सिर्फ दो मैच इन्होंने विन किए हैं। लास्ट मैच हमने की थी इमरान संदल ने और आमिर भट्टी ने। इमरान संदल की बात करें तो चौवन not out पंद्रह, जीरो जीरो विकेट, छियासठ not out एक विकेट, आठ रन, अट्ठाईस जीरो विकेट है। यहाँ पर ये एक ही मैच में विकेट निकाल पाए हैं, बाकी इनकी बैटिंग अच्छी है, बॉलिंग अच्छी कर लेता है, मौका आपको जरूर देना है। आमिर भट्टी की तरफ आ जाता है, ग्यारह जीरो विकेट, जीरो एक विकेट है, सात रन, सात दो विकेट, जीरो और उनचालीस रन। यहाँ पर इन्होंने तीन मैच में बॉलिंग की और तीन विकेट भी निकाल लिए हैं। बाकी लास्ट दोनों मैचों में इन्हें बॉलिंग नहीं मिली, बट इनकी बैटिंग काफ़ी अच्छी है और बॉलिंग करते तो आपके लिए प्लस पॉइंट बन के आता है, तो जरूर टीम में रखना है। बात कर ले करणदीप सिंह की, एक विकेट सोलह पंद्रह नो बैटिंग चौंतीस और चार रन। यहाँ पर ना ये दो मैचों में बिल्कुल डाउन रहे, बाकी चार मैचों में इन्होंने हर मैच में आपको अच्छे पॉइंट दिए हैं। यहाँ से आ जाता है वजारत अली की बात कर लें, सत्ताईस जीरो विकेट, तैंतीस एक विकेट, एक विकेट है, एक विकेट पंद्रह जीरो विकेट और एक विकेट। यहाँ पर ये आपको हर मैच में दो दो ओवर कन्फर्म डालते दिखाई देने वाले हैं। बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों काफ़ी अच्छी कर लेते हैं। सोरुल चौहान की बात कर लें, नौ बैटिंग तैंतीस not out दो विकेट, पच्चीस नौ बैटिंग तेरह और चौबीस रन। यहाँ पर यह सेकंड मैच में दो ओवर डाल के आ रहे हैं, दो विकेट निकाले, साथ में तैंतीस not out की अच्छी पारी खेली, उसके बाद में भी अच्छा करके आ रहे हैं। अच्छा ऑप्शन है टीम में आपको जरूर रखना है, क्योंकि बैटिंग अच्छी करता है बंदा। जैन असलम की बात कर लें, तीन विकेट, एक विकेट, एक विकेट, एक विकेट, जीरो विकेट और जीरो विकेट है। पहले चार मैचों में इन्होंने कंफर्म विकेट निकाले हैं, बाकी लास्ट दोनों मैचों में ना विकेट नहीं निकाल पाए। बैटिंग इनकी खास नहीं है, बट आपको बॉलिंग से अच्छे पॉइंट देख के जा रहे हैं। फ़खर नवाज की बात कर लें, खराब रिकॉर्ड है बिल्कुल। त्रिलोचन सिंह की तरफ आ जाता है, जीरो विकेट, एक wicket, zero wicket, zero wicket, zero wicket और जीरो विकेट है।
सेकंड मैच में ही एक विकेट निकाला है। बाकी टोटल पांचों मैचों में ना अब तक एक भी पॉइंट इन्होंने नहीं दिए। यहाँ पर इनकी बैटिंग भी बिल्कुल ख़राब होने वाली है। महमूद यासिन की बात करें, यहाँ पर ड्रॉप करेंगे। इब्राहिम यूनास की तरफ आ जाता है, no batting no batting zero wicket, no batting zero wicket और एक नोट आउट है, अच्छा ऑप्शन नहीं है। मोहम्मद सफ़ी खराब है। बात कर ले बेंच में से, तो बेंच में से जो भी खेले, जैसे यहाँ से ना मुदासिर अली अच्छा ऑप्शन है, अगर खेलता है तो टीम में आपको जरूर रखना है, क्योंकि देख सकते हो बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों काफ़ी हेल्प करने वाली है। बाकी बेंच में से जो भी खेले आपको जानकारी मिल जाएगी, वीडियो आपको पूरा देखना है तभी आप अपनी बेहतर टीम बना पाओगे। स्टार्टिंग को डालना चाहेंगे यहाँ से I Sindil, Z Aslam, W Ali. Death को डालना चाहेंगे यहाँ से जेड असलम, डब्ल्यू अली, त्रिलोचन सिंह। जो डेथ में बॉलिंग करेगा ना वो हमेशा आपके लिए मंडन रहने वाले हैं, क्योंकि विकेट के पॉइंट अच्छे दे के जाएंगे। तो यहाँ पर हम बात कर ले दूसरी टीम RB की। पहले तीन मैच खेली हार के आ रही है, बाकी लास्ट तीन मैच हुए ना तीनों मैच इन्होंने विन किए हैं, काफ़ी अच्छी टीम है। लास्ट मैच हमने की थी सपत अली सैयद ने, तो यहाँ से सपत अली सैयद की बात करें तो चौवन एक विकेट, अट्ठाईस जीरो विकेट, उन्नीस जीरो विकेट, पैंतालीस पाँच विकेट है, अड़तीस दो विकेट, छब्बीस जीरो विकेट है। यहाँ पर इनका रिकॉर्ड काफ़ी पसंद आया मुझे। आप अपना वीसी या कैप्टन इसे कर सकते हो क्योंकि बेस्ट ऑप्शन होने वाला है। मुजतबा हुसैन की तरफ आ जाता है, दो दो विकेट है, बावन not out zero wicket, पंद्रह एक wicket, no batting no batting, उनतीस जीरो विकेट है। लास्ट के मैच में विकेट तो नहीं मिला इन्हें, पर बैटिंग से अच्छे पॉइंट देख के आ रहे हैं। पहले उसके पहले दो मैच हुए ना नो बैटिंग रहे, बट अच्छा ऑप्शन होने वाला है, तो यहाँ से आपको जरूर मौका देना है। शाहिद नजीर एक विकेट एक विकेट, अट्ठावन एक विकेट, बावन जीरो विकेट, सात जीरो विकेट और बाईस तीन विकेट है। लास्ट के मैच में कमाल किया बंदे ने, बाईस रन की अच्छी पारी खेली, साथ में दो ओवर डाल के तीन विकेट निकाल के ये आ रहे हैं, अच्छा ऑप्शन है। तक्की उल मजहर छब्बीस पंद्रह नो बैटिंग एक विकेट नो बैटिंग और तिरासी not out. यहाँ से लास्ट मैच में देख सकते हो तिरासी रन की अच्छी पारी के लिए, तो अच्छा ऑप्शन है, छोड़ने का रिस्क मैं लूंगा नहीं, जरूर टीम में रखने वाला हूँ। बात कर ले साजिल केसर की, चार एक विकेट है, सात रन अट्ठारह जीरो विकेट नो बैटिंग पंद्रह दो विकेट है। यहाँ से देख सकते हो उन्नीस not out zero wicket. Last के मैच में बॉलिंग तो ये नहीं मिली पर विकेट ये नहीं निकाल पाए, उससे पहले दो विकेट निकाल के आ रहे हैं, अच्छा ऑप्शन साबित होने वाला है। रोहित इस्लाम बिल्कुल खराब है। बात करें हमजा आजम की, दो विकेट एक विकेट दस जीरो विकेट नो बैटिंग चालीस not out एक विकेट नो बैटिंग है। लास्ट के मैच में ना ना तो इन्हें बैटिंग मिली ना बॉलिंग मिली, उससे पहले एक विकेट भी निकाला, साथ में चालीस not out की अच्छी पारी खेल के ये आ रहे हैं। मुराद अली पच्चीस जीरो विकेट है, जीरो विकेट जीरो विकेट एक विकेट एक विकेट और तीन विकेट है। लास्ट के मैच में कमाल किया बंदे ने, दो ओवर डाले साथ में तीन विकेट भी निकाले हैं इन्होंने, तो मैं जरूर मौका दूंगा। यहाँ से आ जाते हैं मुसादिक अहमद की बात करें, पूरे मैचों में नो बैटिंग रहे। बात करें यहाँ से अन्ना सुल्तान की, तेईस not out अट्ठारह not out और दो विकेट। लास्ट के मैच में दो ओवर डाले दो विकेट निकाले, उससे पहले बैटिंग अच्छी इन्होंने की है। उमर जमान की बात करें, नो बैटिंग रहे हैं, t10 के बारह मैच में जीरो रन है।
बात करें बेंच में से तो बेंच में से जो भी खेले आपको जानकारी मिल जाएगी। वीडियो आपको पूरा देखना है तभी आप अपने बेहतर टीम बना पाओगे। तो यहाँ से आ जाते हैं स्टार्टिंग और डेथिंग की तरफ। तो यहाँ से देख सकते हो स्टार्टिंग को डालने जाएंगे S Ali Syed M Ali, death को डालने जाएंगे यहाँ से A Khan S Nazir M Hussain. जो डेथ में बॉलिंग करेगा ना वो हमेशा आपके लिए इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो यहाँ पर वीडियो का एनालिसिस वाला पार्ट चुका है कंप्लीट। चलते अपने डेमो टीम की तरफ। डेमो टीम की तरफ जाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे यूट्यूब चैनल पर नए हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को जरूर से जाकर सब्सक्राइब कर लेना है। और टेलीग्राम से जो उन्होंने आपके लिए काफ़ी जरूरी है क्योंकि वहाँ पर ही आपको आफ्टर टॉस फाइनल टीम और playing 11 मिलने वाली है। तो यहाँ पर हम ज़्यादा टाइम न लेते चलते अपने डेमो टीम की तरफ। डेमो टीम यहाँ पर हमने विकेट कीपर सेक्शन से करने वाला हूँ एस नजीर को, टी उल मजहर को, बैटिंग सेक्शन से एस कासिर के सिंह को, ऑलराउंडर सेक्शन से S Ali Syed A Bhatti A H Hashmi W Ali Z Aslam को, बॉलिंग सेक्शन से एम अली आई सिंदल को कैप्टन करूंगा, एस अली सैयद को वाइस कैप्टन करूंगा, एच हाशमी को। बट ये मेरी फाइनल टीम बिल्कुल नहीं है, ये सिर्फ मेरी डेमो टीम है। फाइनल टीम में बैटिंग उड़ाने के बाद में ही दे पाऊंगा। तो वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और प्यारा सा कमेंट, जैसे सपोर्ट आप हमारे चैनल पर बनाए रखेगा फ्रेंड। तो यहाँ से ज़्यादा टाइम नहीं ले तो चलते अपनी डेमो टीम की तरफ।